पराली न जलाने को लेकर सरकार से लगातार मदद की अपील कर रहे किसानों को केंद्र सरकार ने बड़ा तोहफा दिया है। केंद्र सरकार ने फैसला लिया है कि वो किसानों से पराली को खरीदेगी और इसके लिए सरकार ने रेट भी तय कर दिए हैं। सरकार अब 550 रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से पराली को खरीदेगी और 5,500 रुपए प्रति टन के अनुसार से पराली को लिया जाएगा। यानी कि 1550 रुपए के हिसाब से लिए जाने वाले धान में अब 550 रुपए पराली के जुड़ने से किसानों को कुल मिलाकर 2100 रुपए मिलेंगे, जिससे किसानों को बड़ा फायदा और मुनाफा होगा। केंद्र सरकार के इस बड़े कदम को लेकर हरियाणा के कृषि मंत्री ने केंद्र सरकार का आभार जताते हुए इसे किसानों के लिए ऐतिहासिक कदम बताया।
केंद्र सरकार का बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं कि उन्होंने एक बहुत ही बड़ा निर्णय लिया है 550 रुपए क्विंटल के हिसाब से पराली खरीदने का। केंद्र सरकार बिजली निर्माण में इस पराली का इस्तेमाल करने की मंशा उन्होंने जताई है और ये इस भाव से अगर खरीदेंगे तो मेरे किसानों को बहुत बड़ा लाभ होगा। जो 1550 रुपए इस बार धान का भाव था, पराली का हम जोड़ेंगे तो 2100 पर पहुंच जाएगा और निश्चित रूप से ये किसानों के लिए बहुत लाभकारी होगा। मुझे लगता है कि हरियाणा के समस्त किसानों में इसके कारण से खुशी की लहर दौड़ेगी।
किसानों को पराली की गांठें बनानी होंगी, जिसके लिए रोटावेटर मशीन पर सरकार किसानों को सब्सिडी देगी। हालांकि हरियाणा सरकार ने 75 करोड़ रुपए की सब्सिडी रखी हुई थी, लेकिन अब बेलर के लिए भी सब्सिडी दी जाएगी।
75 करोड़ की सब्सिडी हम लेकर यहाँ बैठे हुए थे, मेले लगाए थे और बेलर हमने उसमें सब्सिडी में दिए थे। आगे भी जितने बेलर की जरूरत होगी हरियाणा सरकार उसमें जोर शोर से लगेगी और निश्चित रूप से अभी मुझे आरके सिंह जी ने भी बताया, जब मैंने उनको बधाई दी इस निर्णय की फोन पर, तो उन्होंने कहा कि इरेडा के माध्यम से जो लोन चाहिए फार्मर्स को ऐसी मशीनें खरीदने के लिए वो भी हम प्रोवाइड कराएंगे।
केंद्र सरकार ने प्रदूषण को रोकने के लिए बड़ा कदम उठाया है। किसानों को पराली बेचने से आमदनी भी होगी और इससे वायु प्रदूषण की समस्या भी दूर होगी। अब किसानों को पराली नहीं जलानी होगी, क्योंकि सरकार उनकी पराली को पूरे दाम में खरीदने जा रही है। Bureau report, Zee Media.